हेलो एवरीवन, हम लोग अभी जो पढ़ रहे थे वो उत्पादन के फलन पढ़ रहे थे, अल्पकालीन उत्पादन फलन, जिसमें हम लोग परिवर्तनशील अनुपातों के नियम को पढ़ रहे हैं। ठीक है, तीन अवस्था देखने के लिए मिलती है। स्टार्टिंग में उत्पादन जो होता है वो बढ़ते प्रतिफल की नियम लागू होती है, जिसमें उत्पादन बढ़ते दर से बढ़ती है, फिर घटते दर से बढ़ती है, फिर स्थिर होती है और उसके बाद वो उत्पादन जो है अंत में जा कर के घटने लगती है। तो इस चीज़ को आगे हम लोग ग्राफ के माध्यम से भी समझेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक है जिसको समझ लेना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे mp, ठीक है, कुछ छोटे छोटे टर्म्स है जो कि मैं बता दे रहा हूँ। mp जिसको हम लोग marginal product कहते हैं, यानी सीमांत उत्पाद। ठीक है, परिवर्तनशील साधन के एक अतिरिक्त इकाई का जब हम लोग प्रयोग करते हैं उससे जो कुल उत्पादन में परिवर्तन दिखता है उसे ही हम लोग marginal product कहते हैं, यानी सीमांत उत्पाद कहते हैं। सीमांत उत्पाद हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है, तभी हम आगे जो है इस नियम को ठीक से बखान कर पाएंगे एग्जाम में और इसके ग्राफ को हम लोग समझ पाएंगे। तो इसको थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए। ठीक है, सीमांत उत्पाद, ठीक है, यानी mp, और टीपी जो है यह है टोटल उत्पाद, यानी कुल उत्पाद है ये, ठीक है, टोटल प्रोडक्ट। ठीक है, तो mp जो होता है वो टीपी में परिवर्तन को बताता है। अभी डिफिनेशन हम लोगों ने पढ़ा, एक परिवर्तनशील साधन को अतिरिक्त इकाई जब हम लोग यूज करते हैं या बढ़ाते हैं उसको, तो कुल उत्पादन में जो परिवर्तन आता है उसे हम लोग mp के नाम से जानते हैं। तो इसीलिए जो mp है वो टीपी में परिवर्तन को बताता है, यानी कुल उत्पादन के परिवर्तन को बताता है। बढ़ती mp, अगर उत्पादन के टाइम में अगर हमें mp यानी marginal product अगर हमें बढ़ता हुआ दिख रहा हो तो वैसे कंडीशन में टीपी जो है वो बढ़ते दर से बढ़ेगी, यानी जिस दर से उससे बढ़ना चाहिए उससे अतिरिक्त दर से वो बढ़ेगी। ठीक है, यानी जिस अनुपात में उत्पादन को बढ़ना चाहिए उससे अधिक अनुपात में उत्पादन जो है वो बढ़ेगी साधन की तुलना में। इस चीज को ध्यान में रखिएगा। तो बढ़ती mp जो होगी वो टीपी में बढ़ती दर से वृद्धि को बताता है। ठीक है, वो बढ़ती दर से वृद्धि को बताता है। घटती mp, अगर mp, अब mp क्या होता है ना, वो हमेशा बढ़ता नहीं है प्रोडक्शन की क्रिया में। अगर इसको हम लोग एक यहाँ पे छोटा सा अगर मैं आपको मैप बना दूं तो जो mp होती है वो रेखा पहले ऊपर जाती है बहुत तेजी के साथ और फिर नीचे गिरती है, और वो एक टाइम ऐसा आती है जब वो ऋणात्मक हो जाती है। ध्यान रखिएगा जो mp रेखा है वो ऋणात्मक भी होती है।
तो जिस समय तक, यानी हम लोग जिस अवस्था में देख रहे हैं mp बढ़ रही है बढ़ रही है बढ़ रही है, उस अवस्था में टीपी भी जो है वो बढ़ते दर से बढ़ेगी, यानी बहुत ही तेजी के साथ उत्पादन बढ़ती है। एक अवस्था ऐसी आती है जिस समय टीपी यहाँ पर रुक जाती है और उसके बाद वो घटने लगती है। तो ये जो अवस्था है, यानी जिस समय mp, ठीक है, जिस समय mp घटती है, वही मैंने यहाँ पे लिखा है घटती mp. जिस समय mp घटती है तो टीपी में घटती दर से वृद्धि होती है, यानी कुल उत्पादन तो बढ़ेगी लेकिन घटते दर से बढ़ेगी, ठीक है। घटते दर का मतलब क्या होता है आप समझ जाइए कि दो आदमी मिल करके दस उत्पादन किए, तीन आदमी जब मैंने बढ़ाया, ठीक है, तो पाँच पाँच मिल करके यानी दस का उत्पादन हुआ था, ठीक है। तो ये मेरा तीन मिल करके जो है ना, मैं यहाँ पे कर देता हूँ बारह का उत्पादन हुआ है। उसके बाद जब चार मिला तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ, यहाँ पर बारह के जगह पे कुछ कर देता हूँ, मैं पंद्रह कर देता हूँ, ठीक है। बारह के जगह पे मैंने पंद्रह, पंद्रह नहीं, इसे मैं पंद्रह कर देता हूँ, इसे पंद्रह कर देता हूँ और इसे मैं अट्ठारह कर देता हूँ। तो आप क्या देखोगे कि जब मैंने एक इकाई बढ़ाई तो इसमें और इसके बीच में अंतर कितना देखने के लिए मिल रहा है, पाँच का अंतर दिखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। फिर जब मैंने एक इकाई और बढ़ाई यहाँ से यहाँ तक, तो फिर कितना मैं देख रहा हूँ अतिरिक्त यहाँ पे उत्पादन हुआ, तीन का उत्पादन हुआ। कुल उत्पादन तो बढ़ रहा है, पहले दस था, फिर पंद्रह हुआ, फिर अट्ठारह हुआ, लेकिन उसके बढ़ने की जो दर है वो क्या ना घटते दर से बढ़ रही है। तो उसी को हम लोग बोलते हैं अगर mp अगर घट रही हो तो कुल उत्पादन बढ़ेगा लेकिन घटते दर से। अगर mp यानी marginal product, अगर mp शून्य हो जाती है, mp अगर शून्य हो जाती है तो फिर हम क्या देखेंगे, टीपी में वृद्धि रुक जाता है। पहले बता चुका हूं कि टीपी यानी टोटल प्रोडक्शन जो है उस उसमें परिवर्तन कौन बताता है, mp, है ना। अब mp ही शून्य है तो फिर टीपी में कोई परिवर्तन है क्या, नहीं है। एक अवस्था ऐसा भी आता है जो कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, एक अवस्था ऐसा भी आता है कि जिस समय हम लोग देख रहे हैं कि mp जो है वो इस रेखा के बाद यानी एक्स रेखा जो है जीरो से एक्स रेखा उससे नीचे आती है तो ऋणात्मक होती है। तो जब हम लोग देख रहे हैं mp उस रेखा से नीचे आ रही है यानी वो ऋणात्मक है, तो जब mp ऋणात्मक होगी ना तो टीपी यानी कुल प्रोडक्शन जो है मेरा वो घटना स्टार्ट हो जाएगा, यानी वो भी गिरना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका mp के बारे में कुछ जानकारी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक्स में। आगे भी फिर कुछ हम लोग नया टॉपिक को डिस्कस करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक कर देना, ठीक है। फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।